जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Ajay sir ji YouTube channel पर। दोस्तों, एक समस्या से आप लोगों को अवगत कराना चाहता हूँ। बहुत से लोगों के द्वारा मुझसे पूछा जा रहा है कि सर मेरे पिताजी का नाम मेरे मार्कशीट में तो कुछ और है, लेकिन उनके आधार कार्ड में कुछ और है। अब उदाहरण स्वरूप अगर मैं बताऊं तो मान लीजिए किसी ने प्रश्न किया कि मेरे ए, सारे डॉक्यूमेंट में पिता का नाम राकेश कुमार है, लेकिन पिताजी के आधार कार्ड में राकेश यादव है, तो इस स्थिति में क्या हो सकता है? तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि उनके सारे डॉक्यूमेंट में यदि उनके पिताजी का नाम समान है, जैसे Rakesh Kumar, Rakesh Kumar, Rakesh Kumar high school, inter graduation, आगे जितनी भी डिग्रियां हैं, तो भले ही उनके पिताजी के डॉक्यूमेंट में राकेश यादव है, कहीं से कोई समस्या नहीं आएगी। लेकिन यदि नाम ही चेंज है, अब जैसे कहने का अभिप्राय है कि राकेश कुमार हैं डॉक्यूमेंट में अभ्यर्थी के, और उसके पिताजी का नाम राकेश है ही नहीं, तब उस स्थिति में तो समस्या हो सकती है। तो उस स्थिति में यह है कि कहीं न कहीं उनके पिताजी के किसी दस्तावेज में उर्फ लगा करके वह मार्कशीट वाला नाम होना चाहिए। जैसे भले नाम अगर आए तो उर्फ करके, जिससे कि एक साबित हो कि इनका ये भी नाम है। अब ऐसा भी हो सकता है कि जैसे बहुत से लोगों का नाम दो ठो रहता है, जैसे मुँह बोला नाम हो गया, तो एक आधार होना चाहिए कि भाई राकेश उर्फ यह। अब ऐसा ना हो कि वो अलग ही नाम हो जो कि उनके पिताजी के कहीं से कोई दस्तावेज में मैच ही नहीं करता हो, तो ऐसी स्थिति में समस्या मानी जा सकती है। बाकी यदि कहीं टाइटल में समस्या है, अब इससे राकेश कुमार है, राकेश यादव है, तो राकेश जो मेन नाम है राकेश वो तो सही है, और टाइटल में मान लीजिए किसी ने कुमार लगाया, किसी ने यादव लगा दिया, तो वह उतना ज़्यादा मैटर नहीं रखता है। समझ गए नहीं समझ गए? तो इससे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। बाकी किसी भी समस्या के लिए एफिडेविट होता है, जो कि बयान हल्फी हिंदी में कहते हैं, तहसील से बनता है स्टैम्प पेपर पे, तो वह कुछ मौका दे देता है। जब बयान हल्फी लगा दिया जाता है तो कुछ मौका दे देता है, फिर उसके बाद आप संशोधन करा सकते हैं। संशोधन तब भी कराना होता है। वैसे देखा यह भी गया है कि बयान हल्फी लगा दिया, काम चला गया, काम चल गया, वेतन लग गया, तो फिर कोई उसको देखने वाला नहीं होता है। तो अगर कोई कोई अधिकारी के द्वारा मांगा नहीं जा रहा है तो बहुत से लोगों का संशोधन भी नहीं कराना पड़ता है, केवल उसी से दे करके काम चला लिए। तो अधिकारी के पास भी सेफ्टी रहता है, चलिए उन्होंने बयान हल्फी दिया हुआ है कि मेरे द्वारा जो भी सूचनाएं दी जा रही हैं कहीं से कोई गलती नहीं है, यदि गलती पाई गई तो मेरा अभ्यर्थन निरस्त समझा जाए, या तमाम प्रकार की चीज़ें वो सब बयान हल्फी में वो सब मैटर लिखा जाता है। तो कुल मिला जुला करके यही है कि केवल सत्यता के लिए ऐसा होता है कि जैसे कहीं से कोई फ्रॉडगिरी न हो। बाकी अब देख ही रहे हैं कि सब डिजिटल सब हो जा रहा है, तो कहीं से कोई फर्जी तरीके से नियुक्त भी नहीं हो पा रहा और नियुक्त होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर फर्जी तरीके से कोई नौकरी प्राप्त करेगा तो कभी भी अगर जांच में आया तो पूरा रिकवरी समझ लीजिए कि करोड़ों करोड़ों रुपया क्या का आ जाता है, तो पूरा जीवन चौपट हो गया। तो कुल मिला जुला करके यही है कि अगर ऐसी छोटी मोटी समस्याएं हैं तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस केवल आपके डॉक्यूमेंट में एक रूपता होनी चाहिए। ये अगर राकेश कुमार है तो सब जगह राकेश कुमार, राकेश कुमार, राकेश कुमार, नहीं राकेश कुमार हो, कहीं राकेश यादव हो, कहीं राकेश कुमार सिंह हो, तमाम प्रकार की यह भिन्नता नहीं होनी चाहिए। बाकी अभ्यर्थी का नाम तो एकदम करेक्ट है ही, तो अभ्यर्थी तो मेन होता है, बाकी उसके माता पिता का भी नाम देखा जाता है। तो एक रूपता रहे मार्कशीट में, पिता के नाम में मान टाइटल इधर उधर है तो कोई दिक्कत नहीं है, नाम हो, होना चाहिए। जैसे राकेश है तो राकेश नाम होना चाहिए। अब नहीं कि यहाँ राकेश है वहाँ मनोज है, तो बताइए ये कैसे हो सकता है। तो कोई भी अगर नाम लिखवाता है तो, तो देखी सुन के लिखवाता है। तो यही सब छोटा मोटा अपडेट था, बाकी आप लोग समझ गए हैं। धन्यवाद।